हेलो बच्चों, जोहार। मैं Sunil Sardar आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल एग्ज़ाम रेडी में। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि scribe किन्हें कहते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। scribe किन्हें कहते थे? हाईली एडुकेटेड इंडिविजुअल्स, मीन बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे लोगों को scribe कहते थे, जिनको कि पढ़ना लिखना आता था। वो किस तरह से हेल्प करते थे? वो हेल्प करते थे by making copies of manuscripts. उसके बाद कोई बुक का ट्रांसलेट करना है अदर लैंग्वेज में तो वो ट्रांसलेट करने में हेल्प करते थे। उसके बाद मेंटेन ऑफिशियल रिकॉर्ड, मीन्स कोई नया रूल बनाया गया है तो उसको रिकॉर्ड में रखने के लिए कौन लिखते थे? scribe लिखते थे। उसके बाद प्रिजर्व नॉलेज, मान लीजिए कि कुछ नया चीज़ का इन्वेंशन हुआ है तो वो क्या करते थे, नॉलेज को कहीं पे लिख देते थे ताकि अदर जनरेशन के लोगों को भी पता चल सके। उसके बाद सील, जैसे कि आपने हड़प्पन सील के बारे में सुना होगा, तो उसमें कुछ पिक्टोरियल फॉर्म में लिखा हुआ है ना, तो लिखने का काम कौन करते थे? scribe करते थे। और इसी तरह बहुत से चीज़ों में scribe हेल्प करते थे। अब हम scribe कौन होते हैं उनको एग्जाम्पल के मदद से समझते हैं। मान लीजिए कि आपको एक बुक दिया गया और आपको बोला गया कि इसका सेम तरह का बुक बना के लाओ, तो क्या आप बना सकते हैं? आप बोलेंगे यस सर। क्यों? क्योंकि आप जाएंगे जेरोक्स दुकान में या फिर जहाँ प्रिंट आउट होता है वहाँ पे जाएंगे और सेम तरह का बुक को ही प्रिंट कर लेंगे, उसके बाद उस बुक को बाइंड करके नया बुक बना लेंगे। लेकिन पुराने ज़माने में जब प्रिंट टेक्नोलॉजी डेवलप नहीं किया था तो उस समय लोग एक ही तरह का बुक कैसे प्रोड्यूस करते थे या फिर बनाते थे? तो ये काम कौन करता था? scribe, जो कि क्या करता था कि सेम तरह का फॉन्ट डिज़ाइन से बुक को बनाता था। Why were the scribes so highly essential, या फिर हम कह सकते हैं कि scribes को किस लिए इम्पोर्टेंट दिया जाता था इन द past. देखिए, उनको ज़्यादा वैल्यू किस लिए दिया जाता था? क्योंकि जो ability to read and write was very rare skill, means सब लोगों को पढ़ना लिखना नहीं आता था, उसीलिए जो पढ़े लिखे होते थे उसको ज़्यादा वैल्यू दिया जाता था। देखिए, उसके बाद क्या था कि scribe के पास एक पावर था ऑफ कम्युनिकेशन। मान लीजिए कि कोई इंस्क्रिप्शन में कुछ लिख दिए हैं तो वो बहुत सारे लोगों को उसकी इन्फॉर्मेशन मिल सकता है। जैसे कि पहले कोई राजा अगर अपना आइडिया को प्रेजेंट करना चाहता था तो वो क्या करता था, इंस्क्रिप्शंस में लिख देता था। बाद में जब लोग उसको पढ़ते थे तो इन्फॉर्मेशन गेन करते थे। Responsible for transmission of information from one generation to another. जैसे कि मैंने इंस्क्रिप्शन में बताया कि अगर मान लीजिए कुछ लिख दिया गया है इंस्क्रिप्शन में ऑन हार्ड सरफेस, तो वो हो सकता है कि from one generation to other generation information pass करे, तो इसलिए scribes को ज़्यादा वैल्यू दिया जाता था।
तो आप समझ गए होंगे कि scribe किन्हें कहते हैं, उसके बाद scribe किस तरह का काम करते थे, उसके बाद एग्जाम्पल के मदद से समझ गए होंगे कि scribe अपना काम किस तरह से करते थे और लास्ट में scribe को क्यों ज़्यादा वैल्यू दिया जाता था। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। Thank you.